दोस्तों, सरसों का तेल हो गया है महँगा और आम का अचार लगाना हो गया है मुश्किल। तो आइए हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं पुराने ज़माने के तरीके से सूखी आम का अचार बनाने का, और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा चाहे आप कितना भी कम तेल लगाएँ। तो यहाँ पर मैंने आम को काट लिए हैं और इसको धो करके हम दो दिन तक सुखाए हैं। दोस्तों, आपको दो दिन तक धूप में सुखाना है क्योंकि आपको लगाना है यहाँ पे तेल कम। तो आप इसको अच्छे से सुखा लें। सुखाने के बाद क्या करें कि आप कोई एक बड़ा सा बर्तन लें जिसमें आप अच्छे से चला पाएंगे। तो हम यहाँ पर अब डाल देते हैं नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार से डालिए क्योंकि अचार में नमक कम रहता है तो स्वाद नहीं आता है दोस्तों। और यहीं पर मैं डाल देती हूँ ये मिर्चा पाउडर। ये मैं अपने हाथों से मिर्चा पाउडर बना के तैयार की हूँ। मैं अचार का मसाला का प्रॉपर एक वीडियो बना करके अपने यूट्यूब चैनल पर डाली हूँ, आप वहाँ जा कर के देख सकते हैं कि कैसे मसाला को तैयार करना चाहिए। और यहीं पर मैं डाल देती हूँ मेथी और सौंफ। इसको मैंने भूंज करके पीस लिए हैं और इसको भी मैं डाल देती हूँ। पुराने ज़माने में जो अचार लगता था ना दोस्तों, वो दस साल तक भी ख़राब नहीं होता था। तो अब यहीं पर मैं डाल देती हूँ जवाइन और मंगरेल। और यहाँ मैं डाल देती हूँ ये, यहाँ पर सरसों पीसी हुई डाल देती हूँ। और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ हल्दी पाउडर। और यहीं पर मैं मात्र सौ ग्राम तेल डालूंगी दोस्तों। और ये तेल जो है बिल्कुल भी गर्म किया हुआ नहीं है, ठंडा है। तो सौ ग्राम में ही मैं देखिए ये दो केजी आम है और सौ ग्राम तेल में ये कैसे बन के रेडी हो जाएगा। और अभी तेल काफ़ी हो गया है महंगा दोस्तों, तो अचार लगाने के लिए सोचना पड़ता है कि कैसे अचार लगाएं। तो आप इतना ही कम तेल में एक बहुत ही अच्छे तरीक़ा से अचार बना करके रेडी कर लीजिएगा, जो कि सालों साल तक नहीं ख़राब होगा। पहले के ज़माने में ऐसे ही लोग अचार लगा करके रखते थे। तो इसको हम मिला लिए हैं। मिलाने के बाद इसको दिन और रात हम धूप में नहीं लगाएंगे। एक दिन और एक रात हो गया है। अब इसको हम देख लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा जो मसाला है अच्छे से मिक्स हो गया है, क्योंकि जो हम नमक डाले थे ना, तो नमक से जो पानी निकला है और जो मैं सौ ग्राम तेल डाली थी उसी से ये अच्छे से मसाला मिक्स हो गया है। और नमक थोड़ा सा कम था इसलिए मैं यहाँ पे नमक भी डाल देती हूँ। अब हम इस सभी को अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम क्या करेंगे, इसको हम सात से आठ दिन तक ले धूप में दिखाएंगे। दोस्तों, ये सूखी आम का अचार है, आप इसको धूप में ज़रूर दिखाइए, जितना हो सके उतना दिखाइए, मतलब ज़्यादा दिन तक दिखाइए ताकि आपका अचार जो है ख़राब नहीं हो। तो ये देखिए नौ दिन के बाद ये जो अचार है कुछ इस तरीक़ा का कलर आया है। काफ़ी अच्छा जो मसाला है अचार में चिपका हुआ है। और देखिए तेल का कमाल देखिए, तेल तेल किस तरीक़े से आम में चमक रहा है। और इसको अब ना आप मिट्टी के बर्तन में स्टोर करके रख दीजिए या आपके पास कांच का बोतल है उसमें आप स्टोर करके रख दीजिए। पहले के ज़माने के लोग मिट्टी के घैला वगैरह रहता था ना, उसी में स्टोर करके रखता था और उनकी अचार जो होती थी वो सालों साल तक ख़राब नहीं होती थी। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो दोस्तों अगर आपके पास कम तेल है तो आप इस तरीक़े से अचार बना करके स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मैं आपसे मिलती हूँ एक अलग वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।